हर्याणा में फरीदाबाद के सूरजकुंड में धंतेरस महला सम्मान सम्मेलन का आयोजिन किया गया सम्मेलन में मुख्यमंत्री मनोहलाल ने मुख्य अथती के तौर पर शिर्कत की तो महें केंद्रे राज्यमंत्री क्रिश्नपाल गुर्जन ने भी अपनी मौजूदगी दर्ज कराई मुख्यमंत्री ने महलाओं को धंतेरस दिवाली और भाया दूच की बधाई दी देखिए खास रबो हर्याना के सूरजकुण वे धंतेरस की मौखे पर धंतेरस महला सम्मान सम्मेलन का आयूजन किया गया इस सम्मेलन में हर्याना की मुख्यमंत्री मनोहरल ने मुख्य अथती के तौर पर शिर्कत की वही केंद्रे राज्यमंत्री कृष्ण पाल गुर्जर ने भी अपनी मौजूद्गी दर्च कराई यहां भारिश संख्या में पहुची महिलाओं ने हर्याणा के लोक गीतों पर नाच कर अपनी खुशी जाहे दिये मौके मंत्री ने यहां बारिश के बावजूद भारिश संख्या में महिलाओं के पहुचने पर उन्हें धन तेरस दिवाली और भईया दूच की बढ़ाई दे इस मौके पर सियम ने कहा कि दीपावली से लेकर 22 जन्वरी तक आयोध्या में दीपावली मेला चलता रहेगा और इसी दिन प्रधान मंत्री मोदी भवे राम मंदिर का शुभारम करेंगे और उस दिन हमारे लिए एक और दीपावली का पर्व होगा इस मौके पर मुख्यमंत्री ने महिलाओं को संबोधित करते हुए कहा कि सूरजकुंड में पहली बार दिवाली मिले का उत्सव शुरू किया गया है और इस अफसर पर महिलाओं को खास निमंत्रण दिया गया था जिसके लिए वो तमाम महिलाओं को धन्यवाद देते हैं जो बारिश के बावजूद यहां पहुचे उन्होंने महिलाओं से अपील की कि लोगसभा और विधानसभा के चुनाव में केंद्र और राजे सरकार की योजनाव के अलावा सरकार के जनहित कारियों को याद रखे लोग सभा में मोदी जी के चुनाव के बाद हर्याना कविधान सभा चुनाव भी आएगा उस समय आपको इस भाई को भी याद रखना है बड़ी संख्या में वर्षा के समय आया अपस्थित हुई अभी आपको जाते हैं समय एक जैसे हमने उस दिंज के दिन E哥 टिया था आज उपको यहांपट एक दीपक मिलेगा आपको यहां कलेंडर मिलेगा अन्य जो समान मिलेगा आपको अपने साथ लेकर जाना है इस दीपक में हमको मालूम है आज से शुरूव का और बाइस जनुनी तक ये मेला लगातर चलने वाला है पगवान राम चंदर जी के जनम स्थान पर और उस दिर प्रधार मंतर जी स्वाम उस मेले का और प्रकार से उस गवान राम के मंदर का और उद्धाटन करेंगे वो दिन हमार दिवाले होगी तो उसके लिए भी मैं आपको अगरिम बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ वही केंद्रे राज्यमंत्री कृष्णुपाल गुर्जर ने कहा कि सरकार महलाओं के आर्थिक और समाजिक उत्थान के लिए काम कर रही है उन्होंने कहा अगर महलाओं सम्रद्ध होंगी तो भारत भी सम्रद्ध होगा उन्होंने कहा कि महलाओं का आर्थिक सशक्ति करन देश के विकास को पढ़ावा देगा उन्होंने कहा कि बीते नौ वर्ष में केंद्र प्रदेश की सरकार ने महिलाओं का आर्थिक सशक्ति करण किया है उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा महिलाओं को मुफ्त सिलेंडर देने की बात हो चाहे मुद्रा लोन की बात हो या फिर प्रधानमंत्री आवास योजना के तहट घर देने की बात हो ये सब महिलाओं की उत्थान को लेकर भाज़पा ने काम किया है उन्होंने कहा कि देश और प्रदेश को समर्द बनाने के लिए हावे महिलाओं को समर्द बनाना ही होगा मैलाओं के सब्सक्राइब का अर्थ है, मैलाओं की आर्थिक सामाजी और सेक्षिनिक तरक्की को बढ़ावा देने से है, जिसमें उनका सामाजी स्तर और जीवन स्तर और भी बहतर हो तकी है. आप सब बैठ जाएए, सब को दीव विद्रित किये जाएंगे, आप बैठ ये, ज्यादा जोर की बारिश नहीं हैं, मैं इतना कहते हैं अपनी बात को समाज कर रहा हूँ, देखिए, जो मैलाओं समर्द होती हैं, तो भारत समर्द होता है, दुनिया समर्द होती है. सूरच कुंड में धन्तेरस महला सम्मान समेलन में, खुद के बीच राज्य के सीम को पाकर महलाएं बहुत खुश नज़राईंगे, इन महलाओं ने सरकार के विकास नीतियों के जमकर तारीफ की, वहीं सीम मनोहरलाल दीपावली मोहतसफ के मौके पर सूरच कुंड में प्र